है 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 कैसे हो मैं हूँ आपका मेंटर संजीम जोतर और आज हम एक मार्केटिंग का नया टॉपिक लेके हैं जो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो चलिए फटा-फट से शुरू करते हैं पर उससे पहले चैनल को आपका गुरूपल चैनल को लाइक करी और सब्सक्राइब करिए तो फ्रेंज आज हम जो टॉपिक पर बात करेंगे बहुत ही इंट्रेस्टिंग है और बहुत ही इंफर्मेटिव है तो इस पे इस टॉपिक को हमें पढ़ना सुनना भी चाहिए पर इस पे अमल भी करना चाहिए ठीक है यह हमारे एक सोशल रस्प पहले तो देखी ग्रीन मारटिंग है क्या इस इस प्रिजूम्ड टो बी इन्वर्मेर्मेंटल आंउम्स शेफ औरisión country मारटिंग कर नि एब अन परड़ेंग निया जिस जो क्या हो जो क्या हो environmentally safe देखो जितना भी हम कह सकते हैं आज कल देखा जा रहा है कि हम क्या कर रहे हैं जितने भी हमारे natural resources are just we are exploiting our natural resources and it will create some imbalance in the environment अब environment में वो imbalance create हो चुक है हो जाएगा जब हम लगातार क्या करते रहेंगे हमारे जितने भी natural resources है चाहे वूड हो या कुछ भी हो ठीक है natural resources जो भी हमारे है जो nature ने हमें दिये है उन natural resources को अगर हम exploit करेंगे सही डंग से यूज नहीं करेंगे क्योंकि जितने भी हमारी man-made activities है ठीक है उसमें हम क्या कर रहे है और उसमें चाहे है अपने आपको हम क्या कर रहे है ज्यादा modernization हो चुकी है जिस उस modernization को fulfill करने के लिए उसे फॉलू कर रहे है उसे जैसे फॉलू कर रहे है से क्या हो रहे है कि हम अपने natural resources को exploit करते जा रहे है ठीक है जैस जैसे हम exploit करते जा रहे है और उनकी कमी हो रही है और नेचर में क्या रहा है imbalance आ तो 1990 से यह concept आना शुरू हुआ that is the green marketing की इस तरह के product बनाओ we have to manufacture the products which are environmentally safe without harming the flora and fauna flora मतलब plants fauna मतलब animals flora and fauna को हम पहुंचाए बगैर आपको products बनाने पड़ेंगे manufacture करने पड़ेंगे ठीक है उसे उस concept को बोलते है उन products की marketing को हम क्या बोलेंगे green marketing eco marketing की word बोला क्यूंकि हम अपने ecosystem को बचाएंगे we have to save our ecosystem flora and fauna by manufacturing the green products green products ठीक है तो अब green products में basically green marketing में कुछ activities abroad activities है वो कौन-कौन सी है product modification आपको क्या करना पड़ेगा product modification innovation change in product process packaging modifying advertisements यह चीज़े करनी पड़ेंगे देखिए product को modify करना पड़ेगा sustainable product बनाना पड़ेगा क्या बनाना पड़ेगा sustainable sustainable development में बात करें sustainable development क्या है कि ऐसा product बनाएं जिससे की natural resources पे effect ना पड़े और वो natural resources हमारे future के लिए हमारे generations के लिए बच जाए उन्हें वो यूज कर पाएं हम उसे exploit ना करें हमारा हमारी गलतियों का जो खमयाचा वो हमारी generation को भोगतना ना बड़े तेरी sustainable development ऐसा product बनाएं जो harmful ना हो मारे future जो मारी generations है उनको उसका हम कह सकते हैं खमयाचा ना भोगतना पड़े तो फिर क्या करना पड़ेगा product modification product को modify करो product कैसा होना चाहिए modified product जो product है उसमें क्या product modification में भी क्या थ्री आर अप्रोच यूज करो you have to use the 3R अप्रोच 3R अप्रोच मतलब reduce reuse recycle ऐसा product reduce जिसमें wastage कम हो ऐसा product जिससे आप reuse कर सको जैसे आपकी बॉटल जाते हैं जैसे कोग बगार रही आप उसे रियूस कर सकते हैं अगर आपने अगर बाहर से water bottle नहीं लेनी तो आपके घर में कोग आती है जो भी पीते हो आप तो वह क्या है वह स्कोग की बॉटल को आप ऐसे water bottle यूज कर सकते हो ठीक है बगार इसके कि आप भार फैक दो जिससे कि क्या हो soil pollution create हो जाए water pollution create हो जाए तो ऐसा product बनाओ जो reusable हो reuse कर सको recycle कर सको ठीक है जैसे आपके pages है आपकी जो pages आते हैं कपड़ा जो सारी recycle हो सके ऐसे product बनाओ जिसमें wastage कम हो जिससे reuse कर सको जिसमें recyclable property हो जिससे आप recycle कर सको तो अपने product में आपको modification करनी ही पड़ेगी जिसमें आपको 3R approach लगाने पड़ेगी innovations तो यह कब चीज़े हैंगी जब आप innovations करोगी which is a need of some innovations you have to innovate the product अपने product को innovate करें इनोवेशन मतला changes करने product में changes करने कुछ खास चीज़ लेके आना उसमें product में जिससे जिससे कि हो वो sustainable development बरकर आ रहे वो product ऐसा हो जो हमारी generations के लिए नुकसान दे ना हो ऐसा product innovate करो ऐसा product बनाओ ठीक है जैसे हमने काफी सारी examples देखी होगी जैसे हमारे पास अभी अभी latest यह हमारे concept जो चला हुआ है काफी सारी examples लवाइस की बात करें वो लवाइस क्या कहती है कि हम वो जीन्स बना रहे हैं जिसमें हम और्गैनिक cotton को जो की बात करते हैं वो क्या है वो भी पार्ट है किसका green marketing का ऐसे एंजिन्स त्यार कर रहे हैं जो जिसमें pollution कम हो लेड़ फ्री उसमें और यूज करते हैं पेट्रोल यूज करके ठीक है बिए शिक्स एंजिन्स का मतलब क्या है क्यों बना रहे हैं पहले इंजिन्स कराते पहले ठीक थे पर यह क्या है सबीन्स करा हां फाइंड जिसमें pollution कम होगा में मकसा government कि है हम अपने रिसोर्ट हैं हम ऐसे थियार करें कि जश्में क्या होगा कि कम से कम your पेदा होगा कम से कम पेदा होगा उससे क्या होगा हमारे नेटरल Senior से हैं वह भी क्या रहेंगे ठीक रहेंगे concept रहेंगे तो तो इस तरिक्ष से आप modification कर सकते हो cfl bulb आगे cml बंच पैने जो हमाडे बल्ब सब्सक्राइब कर सकते हैं ठीक है और इलेक्ट्री कार्स आगी इलेक्ट्री कार्स में भी क्या है इलेक्ट्री कार्स जैसे आएंगी तो वह क्या होगा पेट्रोल और डीजल जो हमारे नेच्रल रिसूर्स हैं उन पे जो हम कह सकता है, उनकी consumption कम हो जाएगी, वो भी मारे save हो जाएगे, ठीक है, तो यह कुछ मैं एक examples आपको बता रहा हूँ, changes in product process, ऐसा production process हो, जिसमें आपकी wastage कम हो जाए, अगर जो wastage हो, उस wastage को भी use किया जा सके, देखो symbiotic relationship होगा इसमें, एक company का waste, दूसरी company use करे, जैसे thermal plants, उसमें जो ash निकलती है, उसको भी हम use कर सकते हैं, तो ऐसा production process हो, जिसमें कि आपके waste को भी use किया जा सके, ऐसा process यूज करो, जिसमें आपकी wastage कम से कम हो, ठीक है, और packaging, यह बड़ी important चीज है, packaging, packaging बहुत ज़रूरी, packaging आपको mention करना पड़ेगा, देखो आपने के copies भी दे save, freeze, save, water, यह examples के हैं, अपनी copy के पीछे लेखना हो कही है, वहापे लिखा, save, freeze, save, water, ठीक, यह किसका पार है, किसकी बात कर रहे हैं, we are talking about the green marketing, ठीक है, तो यह कहीं नहीं कहीं, एक social marketing, societal marketing को कुछ साप्ट भी बन जाता है, उसके साथ ही, मिलता चुलता का साप्ट है, हम हमारे environment को polluted ना करे, air pollution, water pollution ऐसा create ना करे, जैसे domino's की packing आते है, किसमें cardboard आते है, polythene विगारा उसमें नहीं होती, आपने देखा होगा सारा cardboard का होता है, वो भी किसका concept है, that is the concept of packaging, इसका green marketing, packaging ऐसी हो, ठीक है, जैसे अभी mcdonald's में कैसे है, जो हमारे napkins होते हैं, वो भी क्य करते हैं, कि आप उसमें कहीं पे भी आपको plastic नजर नहीं आएगे, वहाँ पे आपको plastic नजर नहीं आएगे, reusable, यह आप कह सकते हैं, वो destroy हो सकते हैं, ठीक है, modifying advertisements, आपको advertisement भी कैसी करने पड़ेगी, modified advertisements, आपको green product को, आपकी advertisement ऐसी होने चाहिए, जिसमें आप encourage करो लोगों क four product buy करने के लिए, लोग कहते हैं, क्यों buy करें, अगर हम कहेंगे, यह product ले लो, आपको उनको बताना पड़ेगा, आपको अपने advertisement में modification लेका ने बड़ेगा, you have to promote the product, green products, by creating awareness among the consumers, you have to tell the consumers, these are the right products for the consumers and for the environment, आपको बताना पड़ेगा, आपको advertisement में changes आएगे, ठीक है, इसका effect product किस पी और पड़ेगा, आपकी जो four piece है, product, price, product, price, place, promotion, ठीक है, आपका product कैसा हो, sustainable product हो, आपकी price कैसी हो, ऐसी price, अगर वो बंदा आपका product buy करे, उसको उसकी utility मिले, utility add करनी पड़ेगी आपको, वो कहता है, मैं क्यों product buy करूँ, मैं CFL बल पे, एक तो 20-25 रुपे का दूसर बल बात है, जो CFL बल जाते हैं, या जो अपरे LED lights आते हैं, LED बल जाते हैं, वो आपका 150 का 200 का आते हैं, तो दोने में फ़रेगी चीज़ का है, आपको बताना पड़ेगा, कि इसका price पे तो कर रहे हैं, पर इसका फाइदा आपको ज़्यादा मिलेगा, आपका environment बचेगा, और जादा देर तक वो चलता रहेगा, जितना आपने पैसा उस पे खरच किया है, आपने price जो दिया है, प्लेस, प्लेस, transportation, ठीक है, आपको transportation, logistic को manage करना पड़ेगा, कि आप logistic को proper manage किया होगा, तो movement कम होगी, transportation कम होगी, जितनी transportation कम होगी, diesel, patrol जो भी होगा, वो कम consume होगा, तो आपका natural source पचेएगा, उसको भी आपको proper manage करना पड़ेगा, promotion, online promotion करो, ठीक है, बगैर इसके कि आप paper को use करो, और किसी चीज को use करो, pamphlet को use करो, आप क्या कर सकते हो, online promotion करो, through internet use कर सकते हो, तो ये सारा part किस चीज का बताया है, that is the green marketing, किसका को साब बताया, green marketing, और इसम ये एक consumers ऐसे आते हैं, lohas, एक और क्रस्प, चूटर से प्रसेप्ट, ल, O, H, A, S, इसे हम बोलते हैं, lifestyle of, lifestyle of health, health and sustainability, कि इसमें क्या बात कर रहे हैं, कि वो consumers, जो green products को, lifestyle of health and sustainability, ऐसे कुछ लोग होते हैं, consumers होते हैं, वो costly products, green products को buy करते हैं, वो किस category में आते हैं, green products को buy करते हैं, वो किस category में आते हैं, lifestyle of health and sustainability, ठीक है, तो ये था, आज हमारा मेन एक बहुत इंपॉर्टन टॉपिक इसका ग्रीन मार्क्टिंग के एक जैंपल से बीपता ही, देखो टूरिज्म की बात करें, उसमें भी क्या है, एको टूरिज्म, आपका भी माचन में चले जाओ, या किसी भी हिली स्टेशन में चले जाओ, वहाँ पर क्या कर ग्रीन मार्क्टिंग, इको मार्क्टिंग का कॉंसर्ट आपको अच्छे से क्लीर हो गया हो, ठीक है, तो आज के लिए फिल इतना ही था, मुझे जास्त दीजिए, थैंक्यू, गुडबाई, टेक केर,